स्टापलिस के शो ये रिष्टा क्या कहलाता है में फाइनली ओफिशिली अलग हो गए हैं कार्थिक और नाइरा जी हाँ शो का लास्ट एपिसोड ओडियन्स के लिए काफे शौकिंग रहा लोग अब तक तो ऐसा समझ रहे थे कि कार्थिक और नाइरा का डिवोस नहीं होगा कोई न कोई अन्मोके पराकर इनकी तलाग को रोक देगा या फिर ये दोनों खुद ही अपने रिष्टे को खत्म नहीं करने का फैसला करेंगे लेकिन जैसा सबने सोचा था वैसा कुछ नहीं हुआ बलकि इसके ठीक उल्टा ही हुआ हमेशा की तरह डिवोस ग्रांट होने से पहले ही कार्थिक नाइरा दोनों इस मुद्दे पर जट के सामने कुछ नहीं बोल पाए और इस तरह ओफिशिली अलग हो गए कार्थिक और नाइरा वल अगर बात करें इन दोनों के परिवारों की तो सबको अब तक ये उमीद है कि राजश्री कार्थिक और नाइरा के तलाक रोख लेंगी लेकिन असली पहार पूरे परिवार पर तब तूटेगा जब सब को ये पता चलेगा कि कार्थिक और नाइरा का तलाक हो गया है लेकिन अब इसके बाद आगे क्या होगा ओडियन्स के मन में एक यही सवाल खुम रहा है लोग ये सोच रहे हैं कि आखिर तलाक के बाद की कहानी क्या हो सकती है और कैसी होगी कार्थिक और नाइरा के जिंदगी इनके तलाक के बाद तो चलिए आपके इन सवालों का जवाब देने में हम आपके कुछ पदद करते हैं दरिजल सूत्रों की माने तो आगे आप शो में देखेंगे कि कार्थिक और नाइरा दोनों को ये रिलाइस होगा कि इन दोनों ने बहुत ही बड़ी गलती नहीं बल्कि बहुत ही बड़ा ब्लंटर कर दिया है क्योंकि दोनों एक दूसरे से बे इंतहा प्यार करते हैं लेकिन सिर्फ मा स्वर्णा के लिए दोनों अपनी जिंदिकी के इस मोहाने आकर खड़े हो गए हैं जहां से अब इनका सफर और ज्यादा मुश्किल भरा होगा अब जैसा कि सब जानते हैं कि स्वर्णा पहले से ही कार्तिक और नायरा के तलाग की ताक में बैठी थी तो ऐसे में वो आशी को लेकर और ज्यादा सीरियस हो जाएंगी और फिर कार्तिकी दूसरी शादी की प्लानिंग भी करेंगी उधर सुने में आये हैं कि इस मुश्किल भरी खड़ी में पापा नायरा का सबसे बड़ा सपोर्ट मरेंगे और अपनी बेटी को संभालेंगे कहा तो ये भी जा रहा है कि नायरा को एक नई जिंदगी के शुरुआत करने की बात करेंगे लेकिन अब देखना तो भी ये होगा कि क्या कार्थिक और नायरा सच में एक दूसरे को भुला कर आगे बढ़ जाएंगे क्या कार्थिक दूसरी शादी के लिए राजी हो जाएगा और नायरा भी क्या किसी दूसरे शक्स से अपना रिष्टा जोड लेगी या फिर ये दोनों अपनी गलती मान कर तलाग के बाद एक साथ नई शुरुआत करेंगे वल इन सब सवालों के जवाब तो हमें शो के अपकमिंग एपिसोड देखने के बाद ही मिल पाएंगे वैसे आप बताईए कि शो केस ट्विस्ट के बारे में आपका क्या खयाल है क्या मेकर्स को काहरा के हाट ब्रेकिंग सेपरेशन का ये ट्विस्ट दिखाना चाहिए था या नहीं कमेंट सेक्शन में आप भी ज़रू बताईए